नमस्कार, मैं वैशाली, मेरे इस YouTube channel पे आपका स्वागत है। हमारी आज की रेसिपी है pan pizza in Indian style without yeast and baking soda. देखते हैं इसमें लगने वाली सामग्री। लगभग 2 कटोरी हमने मैदा लिया हुआ है बेस के लिए, और गुनगुना पानी है ये गूंदने के लिए मैदा, और 1 कटोरी दही है, 2 चम्मच चीनी है, 1 से 2 चम्मच नमक है और 2 चम्मच ऑयल है और सूजी 1 छोटा कटोरी। पिज़्ज़ा बेस के फर्मेंटेशन के लिए हमने किसी भी यीस्ट और बेकिंग सोडा का यूज़ नहीं किया हुआ है। वही काम हम दही, चीनी, नमक और ऑयल के यूज़ से करेंगे। इससे इन चारों चीज़ों से बहुत ही हेल्दी वे में फर्मेंटेशन हम करेंगे हमारे पिज़्ज़ा बेस को। जो काम यीस्ट और बेकिंग सोडा करते हैं बहुत ही फास्ट वे में करते हैं, लेकिन वो उसको पचाना हर किसी के लिए आसान नहीं होता। हम ये नेचुरल तरीके से बना रहे हैं, बिल्कुल भी दही, चीनी, नमक और ऑयल, ये हमारी बॉडी के लिए बहुत ही हेल्दी है। तो देखते हैं इसे बनाना। अब हम पिज़्ज़ा का डो तैयार करते हैं। सबसे पहले हम इसमें डाल देंगे दही, सूजी डाल देंगे, चीनी डाल देंगे, नमक डाल देंगे और ऑयल डाल देंगे। और इसको गूंदने के लिए हमको हल्का गुनगुना पानी लेना है। थोड़ा थोड़ा पानी डाल के हम उसको गूंदेंगे। पहले अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। पिज़्ज़ा बेस का डो हाथों की सहायता से हमने मसल के तैयार कर लिया है। ये बहुत ही सॉफ्ट डो रखना है हमको। ये देखिए, इस तरह से सॉफ्ट होना चाहिए। देखिए, पिज़्ज़ा बेस का डो तैयार हो चुका है। अब हम इसको थोड़ा सा ऑयल लेंगे हाथों में और सभी तरफ ऑयल लगा देंगे इसको, और इस तरह घुमाते हुए इसे फोल्ड करेंगे। बहुत ही अच्छा डो तैयार हुआ है। अब हम इसे फर्मेंटेशन के लिए रख देंगे। क्योंकि हमने नेचुरल वे में इसे बनाया है तो इसके फर्मेंटेशन के लिए लगभग 5 से 6 घंटे लगेगा। और क्योंकि अभी ठंड का टाइम है तो इसमें ज़्यादा टाइम लगेगा, 5 से 6 घंटा। और अगर गर्मी के टाइम पे हम बना रहे हैं तो लगभग 2 घंटे में ही फर्मेंटेशन हो जाता है और हमारा पिज़्ज़ा बेस बहुत ही अच्छा तैयार हो जाएगा। पिज़्ज़ा बेस का डो तैयार हो चुका है और इसको हम 5 से 6 घंटे के लिए ढक के रख देंगे। और आज की रेसिपी के लिए मैंने ये डो पहले तैयार करके रखा था, लगभग 5 से 6 घंटे पहले। ये देखिए, इन दोनों के साइज़ में आप अंतर देख सकते हैं। ये देखिए, बहुत ही अच्छा फर्मेंटेशन हुआ है इसमें। देखिए, हम इसको दबाएंगे तो ये वापस आ जाएगा। बहुत ही स्पंजी आटा तैयार हुआ है ये पिज़्ज़ा बेस के लिए। तो अब हम इसको ढक कर रख देंगे और इससे हम आज का पिज़्ज़ा तैयार करेंगे। पिज़्ज़ा का डो तो हमारा तैयार हो चुका है। देख लेते हैं हम आगे की सामग्री। पिज़्ज़ा टॉपिंग के लिए हमने ली हुई है शिमला मिर्च, 2 शिमला मिर्च है जिसे बड़े टुकड़ों में काट लिया है, एक बड़ा प्याज लिया हुआ है हमने, और 2 मशरूम है जिसे छोटे टुकड़ों में काट लिया है। और पिज़्ज़ा सॉस के लिए हमने 4 से 5 टमाटर लिए हुए हैं। और इसके तड़के के लिए एक प्याज है जिसे बारीक टुकड़ों में काट लिया है, चिली फ्लेक्स है, तड़के के लिए ज़ीरा है, स्वाद अनुसार हम नमक डालेंगे, कश्मीरी मिर्च है जिससे इसका टेस्ट तो अच्छा आएगा ही और साथ में कलर भी अच्छा आएगा सॉस का। और हल्दी पाउडर है, लगभग 8 से 10 लहसुन की कलियां हैं जिसे छोटे टुकड़ों में काट लिया है। और अदरक है, आधा इंच का टुकड़ा है जिसे छोटे टुकड़ों में काट लिया। और एक बड़ा टुकड़ा हमने पनीर लिया हुआ है। पिज़्ज़ा बनने के बाद हम इसके टॉप पे कद्दूकस करेंगे और तड़के के लिए ऑयल है। शुरू करते हैं पिज़्ज़ा सॉस बनाना। सबसे पहले हम टमाटर के तैयार करेंगे। इसको पहले हल्का सा कट करेंगे और इसमें ऐसे कट लगाएंगे जिसे ब्लांच होने के बाद इसका छिलका आसानी से निकल जाएगा। ये देखिए, इस तरह से हम करेंगे। ऊपर का हिस्सा हम आसानी से काट लेंगे बहुत ही हल्के से और इसमें कट लगाएंगे। अब हम टमाटर को ब्लांच करने डालेंगे। पानी उबल चुका है, हम टमाटर को डाल देंगे इसमें। लगभग 2 से 3 मिनट में टमाटर ब्लांच हो जाएंगे। 2 से 3 मिनट हो चुके हैं। देखिए टमाटर बहुत ही अच्छे तरीके से ब्लांच हो चुके हैं। छिलका देखिए इसका बाहर निकल चुका है। अब हम इसे निकाल देते हैं और ठंडा होने पे इसके छिलके निकाल लेंगे। जब तक टमाटर ठंडे हो रहे हैं हम अपने पिज़्ज़ा टॉपिंग के सब्जियों को हल्का सा फ्राई कर लेते हैं। एक छोटा चम्मच हम ऑयल डालेंगे। ऑयल गर्म हो चुका है। अब हम पिज़्ज़ा टॉपिंग के लिए जो सब्जी ली हुई हमने उनको फ्राई कर लेते हैं। 2 से 3 मिनट हम इसको अच्छी तरह से भून लेंगे ताकि ये थोड़ी नरम हो जाए, क्योंकि हम ये पिज़्ज़ा पैन में बना रहे हैं, माइक्रोवेव में नहीं बना रहे हैं, तो ये थोड़ी सी पक जाए भूनने से। लगातार चलाते हुए इसे हम फ्राई कर लेंगे और 2 चुटकी हम इसमें नमक डाल देते हैं, जिसमें सब्जियों का टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। और अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं।
देखिए पिज़्ज़ा की टॉपिंग तैयार हो चुकी है, बहुत ही अच्छे फ्राई हो चुके हैं मशरूम, शिमला मिर्च, प्याज। अब हम ये जो टमाटर हमने ब्लांच किए थे ठंडे हो चुके हैं और इनके छिलके हम निकाल लेंगे। ये देखिए जो हमने कट लगाया था तो उसीलिए आसानी से ये छिलका निकल आता है बाहर। ये देखिए बहुत ही अच्छे से छिलका निकल आया है बाहर। इसी तरह हम सभी टमाटर के छिलके निकाल लेंगे। देखिए टमाटर के छिलके निकाल लिए। अब हम इसको कट करेंगे। इसके बीज हम यूज़ नहीं करेंगे तो बीज अलग कर देंगे। ये देखिए बीज हम इसके अलग कर देंगे और बीज अलग करने के बाद हम इन सबको ब्लेंड कर देंगे, अच्छा पेस्ट बना लेंगे। देखिए सभी टमाटर के बीज निकाल दिए हैं और इनको काट लिया है। अब इनको ग्राइंड कर लेंगे, पेस्ट बना लेंगे। देखिए टमाटर अच्छे से ग्राइंड हो चुके हैं, बढ़िया पेस्ट तैयार हो चुका है। अब हम इसको तड़का लगाएंगे। कढ़ाई हमने रख दी गैस पे, गर्म हो चुकी है। ऑयल डाल देंगे, लगभग 2 चम्मच हम ऑयल डाल देंगे। ऑयल गर्म हो चुका है। अब हम इसमें जीरा डाल देंगे। जीरा अच्छा क्रैकल हो रहा है। अब हम इसमें लहसुन और अदरक डाल देंगे। अब हम प्याज डाल देंगे और अच्छी तरह से भून लेंगे इसको। प्याज अच्छे से भून चुका है। अब हम इसमें हल्दी पाउडर डाल देंगे, मिर्च डाल देंगे स्वाद अनुसार और थोड़ा इसमें चिली फ्लेक्स डालेंगे। नमक डाल देंगे स्वाद अनुसार। 2 मिनट भून लेंगे मसाला। प्याज मसाले अच्छे से भून चुके हैं। अब हम इसमें टमाटर का पेस्ट डाल देंगे। 10 मिनट तक हम इसे पकने देंगे, थोड़ा गाढ़ा होते तक, सॉस तैयार हो जाएगा जब तक। देखिए पिज़्ज़ा सॉस तैयार हो चुकी है, बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है इसमें। अब हम इसे बाउल में निकाल लेते हैं और पिज़्ज़ा बेस तैयार करते हैं। अब हम पिज़्ज़ा बेस तैयार करेंगे। हाथों में सबसे पहले ऑयल लगा लेंगे। बड़ी सी लोई लेंगे हम, राउंड कर लेंगे अच्छे से इसको और थोड़ा सा मैदा लगाएंगे और इसकी रोटी बेल लेंगे। पिज़्ज़ा बेस को आप बेल कर भी बना सकते हैं और हाथों की सहायता से भी दबा दबा कर गोल अच्छे तरह बना सकते हैं। ये देखिए अच्छी तरह से बन जाता है। ये देखिए बेस तैयार हो चुका है। अब हम उसको फोक की सहायता से हल्के हल्के छेद कर देंगे ताकि जब ये सिकेगा तो ये फूले ना रोटी की तरह। और हमने पैन यहाँ रख दिया है गैस पे प्री हीट करने, अच्छे से गर्म हो चुका है। अभी हम बेस को डाल देंगे, फैला देंगे अच्छे से और ये हल्का भूरा रंग आ जाएगा तब हम इसे पलटेंगे। देख लेते हैं हम नीचे साइड से भूरा रंग आ गया, बहुत ही अच्छा कलर आया। अब हम इसे पलट देंगे। बहुत ही अच्छा कलर आया है। अब हम इसमें टॉपिंग्स लगाएंगे। सबसे पहले हम पिज़्ज़ा बेस के टॉप में ऑयल लगाएंगे और इसके साइड में भी ड्रिजल कर देंगे थोड़ा, जिससे आसानी से बहुत ही आराम से पकेगा ये। अब हम इसमें पिज़्ज़ा सॉस लगाएंगे, सभी तरफ अच्छे से फैला देंगे। देखिए पिज़्ज़ा सॉस हमने अच्छी तरह से फैला दिया है सब तरफ। अब हम ये सब्जियां डालेंगे जो हमने भूनी थी, सब तरफ डाल देंगे अच्छे से। मशरूम, शिमला मिर्च, प्याज अच्छे से फैला देंगे। अब हम इसमें पनीर को कद्दूकस कर देंगे और इसको धीमी आंच पे हम पकने देंगे 15 मिनट तक, ताकि ये अच्छे से सिक जाए अंदर तक। गैस की आंच हमको सिम ही रखनी है और इसको हम ढक देंगे और इसमें थोड़ा चिली फ्लेक्स डाल देंगे। हम इसे ढक देते हैं।
10 से 15 मिनट हो चुके हैं, देख लेते हैं हम। टॉपिंग भी अच्छे से मेल्ट हो चुकी है, पनीर नीचे से देख लेते हैं। बहुत ही अच्छा सिक चुका है हमारा पिज़्ज़ा, बहुत ही सॉफ्ट बना है ये। अब हम इसे सर्विंग प्लेट में निकाल लेते हैं। हमारा Indian style pan pizza without yeast and baking soda तैयार है खाने के लिए। इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई करिए क्योंकि ये एक healthy पिज़्ज़ा रेसिपी है। और कमेंट करके बताना ना भूलें कि ये पिज़्ज़ा आपको कैसा लगा। और मेरे इस यूट्यूब चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना भी ना भूलें। धन्यवाद।